नमस्कार दोस्तों, Digital India Tech में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला हूँ railway JE में जो general science के क्वेश्चंस आने हैं, तो इसके अकॉर्डिंग मैंने कुछ क्विज तैयार किए गए हैं। तो आपके लिए आज पहला क्विज है, तो पूरे सेट को लगाइए और बताइए आपके कितने क्विज में नंबर बन रहे हैं। तो दोस्तों अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which combination of colour is the most convenient during day and night? रंग का कौन सा संयोजन दिन और रात के समय सबसे सुविधाजनक है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है लाल और हरा, ये दिन और रात के समय सबसे सुविधाजनक है। तो इसका सही आंसर होगा फोर्थ यानी कि डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is colour of light related to? प्रकाश का रंग किससे संबंधित होता है? तो चार ऑप्शन है, तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति, गुणवत्ता, वेग। दोस्तों का सही आंसर है प्रकाश जो है वो वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य से संबंधित होता है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट वाला आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if input frequency of a full wave rectifier to be n then output frequency would be. दोस्तों आपकी फुल वेव रेक्टिफायर में इनपुट फ्रिक्वेंसी एन दी है, आउटपुट फ्रिक्वेंसी पूछी है। तो दोस्तों फुल वेव रेक्टिफायर में आउटपुट फ्रिक्वेंसी हो जाती है इनपुट की टू टाइम्स। अगर दोस्तों ये हाफ वेव होता तो यहाँ पर इसका आंसर होता एन, फुल वेव है इसलिए इसका आंसर है क्या टू एन। यहाँ पर आपका दिल्ली वाला आंसर बिल्कुल सही होगा टू एन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the instrument that measure and record the relative humidity of air. हवा की सापेक्ष आर्द्रता को मापता और रिकॉर्ड कौन करता है? दोस्तों ये है हाइग्रोमीटर। ठीक है, हाइग्रोमीटर है जो कि आपका रिकॉर्ड करता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी को। और हाइड्रोमीटर होता है वो क्या नापता है? घनत्व नापता है, डेंसिटी। लैक्टोमीटर दूध, दूध की शुद्धता मापता है, जबकि बैरोमीटर मापता है प्रेशर को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह उपकरण जो महासागरों की गहराई को मापने के लिए ध्वनि तरंगों का उपयोग करता है। The instrument which use sound waves to measure the depth of ocean is sonar. Sonar का यूज करते हैं हम गहराई को मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी आकाशगंगा का आकार कैसा है? The shape of our Milky Way galaxy is. तो दोस्तों ये सभी को पता होगा स्पाइरल, यानी कि यहाँ पर आपका सी आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the view through an electron microscope? एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के माध्यम से क्या देखा जाता है? तो इसका सही आंसर है structure of bacteria and virus, यानी कि बैक्टीरिया और वायरस की संरचना इस इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा देखी जाती है। तो बी आंसर इसका यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट है C, ऑटोमोबाइल में हाइड्रोलिक ब्रेक, जो हाइड्रोलिक ब्रेक हैं किस किस सिद्धांत पर, किस प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर है पास्कल। पास्कल के जो लॉ है उस पर हमारा जो हाइड्रोलिक ब्रेक है वो वर्क करते हैं। तो यहाँ पर आपका सी आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक, best conductor of heat among the following. तो यहाँ पर सही आंसर कौन सा है? पारा। पारा जो है ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक माना जाता है। तो यहाँ पर बी आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, when a bar magnet is cut into two equal halves the pole strength of each piece. जब एक बार चुंबक को दो बराबर हिस्सों में काटा जाता है तो प्रत्येक टुकड़े की ध्रुव शक्ति बतानी है कितनी हो जाती है। तो दोस्तों जब भी एक चुंबक हो उसको दो टुकड़ों में बांट दिया जाए तो जो उसकी पोल स्ट्रेंथ है वो लगभग इक्वल रहती है, यानी कि समान रहती है। ठीक है, तो जब चुंबक को दो टुकड़ों में काटा जाता है तो जैसे एक चुंबक में दो पोल होते हैं नॉर्थ साउथ, ऐसे ही चुंबक को कितने भी टुकड़ों में काट दिया जाए उसके उतने ही पोल हो जाते हैं। तो फिलहाल इस क्वेश्चन में आपका दिल्ली वाला आंसर बिल्कुल सही है, समान रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what apparatus is used to locate a submerged object, यानी कि जलमग्न वस्तु का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? दोस्तों इसका यूज किया जाता है सोनार का। सोनार का यूज करते हैं हम जलमग्न वस्तु का पता लगाने के लिए। तो बॉम्बे यहाँ पर आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ratio of intensity of a magnetization of the magnetization force is known as, यानी कि आपको यहाँ बताना है चुंबकत्व की तीव्रता का चुंबकत्व बल से रेशियो क्या होता है। Intensity of magnetization to the magnetization force. तो यहाँ पर दोस्तों इसका सही आंसर है ससेप्टेबिलिटी, यानी कि संवेदनशीलता जो है वो होता है इनका रेशियो, यानी किसका होता है इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन और मैग्नेटाइजेशन फोर्स का रेशियो क्या है, ससेप्टिबिलिटी। बॉम्बे आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तार के प्रतिरोध के बारे में कौन सा कथन गलत है? गलत बताना है, ठीक है। Indicate the false statement about the resistance of wire. तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर आपका सही आंसर यानी कि जो गलत है वो है सही, यह तार के क्रॉस सेक्शन एरिया के सीधे समानुपाती होता है। दोस्तों गलत है क्योंकि इसमें वो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है। फॉर्मूला होता है रो बराबर में आर ए अपॉन एल। तो यहाँ से जो रेजिस्टेंस है वो कैसा है, वन अपॉन ए। तो ये क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, जबकि इसमें बोला है क्या, क्षेत्रफल से सीधे अनुपाती यानी कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो यहाँ पर आपका ये जो सी है वो गलत है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन में सी वाला आंसर आपका बिल्कुल सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the angle between the magnetic meridian and the geographical meridian and the and the geographical meridian at a place as. तो एक जगह पर चुंबकीय मेरिडियन और भौगोलिक मेरिडियन के बीच का कोण को क्या बोलते हैं? दोस्तों इसको कहते हैं डिक्लीशन, डिक्लिनेशन। डिक्लिनेशन होता है दोस्तों, इसको शायद वो बोलते हैं दुक्पा-, दिक्पात कोण। ठीक है, इनके बीच का कोण क्या बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं दिक्पात कोण, इंग्लिश में बोलते हैं डिक्लिनेशन। तो यहाँ पर आपका बॉम्बे वाला आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a compass needle can not be use to detect. जो कंपास नीडल है उसका किसमें यूज़ करने के लिए नहीं लगाया, यानी कि कंपास की सुई का उपयोग क्या पता लगाने के लिए नहीं किया जा सकता। चुंबकीय उत्तर दक्षिण दिशा की दिशा बिल्कुल लगाते हैं दोस्तों। पोलरिटी ऑफ मैग्नेट ये भी पता लगाते हैं, एन और एस पता लग जाता है उससे। उसके बाद चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ये भी पता लग जाता है। एक चुंबक की शक्ति ये पता नहीं लगता है। तो यहाँ पर आपका सी आंसर बिल्कुल सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पदार्थों में से किसके तापमान में वृद्धि के साथ प्रतिरोध कम हो जाता है? For which of the following substance the resistance decrease with increase in temperature. यानी कि टेम्परेचर बढ़ रहा है तो रेजिस्टेंस किसका कम होता है? सेमीकंडक्टर का। सेमीकंडक्टर कौन है? शुद्ध सिलिकॉन। रेजिस्टेंस की बात की जाए दोस्तों तो ताप बढ़ने पर यानी कि टेम्परेचर बढ़ने पर जो कंडक्टर होते हैं, मेटल होते हैं, उनमें रेजिस्टेंस भी, सॉरी, रेजिस्टेंस भी बढ़ जाता है। यानी कि टेम्परेचर बढ़ने पर उन पर रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, जबकि सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर में रेजिस्टेंस टेम्परेचर बढ़ने पर रेजिस्टेंस आपका कम हो जाता है। फिलहाल इस क्वेश्चन में आपका जो आंसर है वो ए होगा, शुद्ध सिलिकॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, safety fuse wire used in domestic electrical appliance is made of metal of low. घरेलू विद्युत उपकरणों में उपयोग की जाने वाली सुरक्षा फ्यूज तार कम, मतलब किस धातु से बनी होनी चाहिए, क्या होना चाहिए उसमें? दोस्तों उसका होना चाहिए मेल्टिंग पॉइंट कम होना चाहिए, जिससे अगर उसमें करंट अधिक फ्लो, हाई फ्लो हो तो उसका जो गलनांक है वो टूट जाए और वो वायर टूट जाए, गलनांक कम होना चाहिए इसका। तो यहाँ पर आपका सेकंड आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in AC circuit AC meter measure. AC circuit में एसी मीटर क्या मेजर करता है? तो वो नापता है आरएमएस वैल्यू को। ठीक है, एसी मीटर क्या मापता है? आरएमएस वैल्यू को। और आरएमएस वैल्यू क्या होती है? आरएमएस वैल्यू होती है B max upon root two, यानी कि अगर वोल्टेज के टर्म्स में क्या है, बी आर एम एस बराबर B max upon root two, I R M S बराबर I max upon root two. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ट्रांसफार्मर है किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? A transformer work on the principle of. तो दोस्तों इसका सही आंसर है म्यूचुअल इंडक्शन पर जो है ट्रांसफार्मर वर्क करता है। तो बॉम्बे बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये था फिजिक्स का एक सिंपल सा क्विज आपके लिए। तो पूरे सेट को लगाइए और बताइए आपके कितने नंबर इस सेट में बने हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।